नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, तुलसी को हिंदू धर्म में सबसे पवित्र पौधा माना जाता है। जिस घर में तुलसी का पौधा होता है और जहां उसकी नित्य पूजा की जाती है, ऐसे घर से क्लेश और दरिद्रता कोसों दूर रहती है, क्योंकि जहां तुलसी का वास है वही देवी देवताओं का वास होता है। तुलसी एक ऐसा पौधा है जो वैज्ञानिक और आध्यात्मिक दृष्टिकोण से सबसे महत्वपूर्ण है। रोज तुलसी के पत्ते खाने से व्यक्ति कई प्रकार की बीमारियों से स्वयं की रक्षा करता है। और जिस घर की महिलाएं रोज सुबह स्नान करके tulsi ki puja करके उसे जल देती है, तो ऐसी महिलाएं सदा सुहागिन रहती है और इनके इस पुण्य कर्म के कारण घर में सुख, शांति और समृद्धि आती है। जिस घर की महिलाएं तुलसी ki puja नहीं करती, ऐसे घर में सदा क्लेश रहता है और पैसे की तंगी से परेशान रहते हैं। भगवान विष्णु जी को तुलसी का पौधा अत्यंत प्रिय है। वे अपना भोग भी बिना तुलसी के पत्ते के ग्रहण नहीं करते। विष्णु पुराण में तुलसी के संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं। अगर आप अपने घर में तुलसी का पौधा रखते हैं तो आपको इन नियमों का पालन अवश्य ही करना चाहिए, तभी घर में तुलसी का पौधा रखने का शुभ फल प्राप्त होता है। शास्त्रों में तुलसी को मात्र एक पौधा नहीं माना गया है, बल्कि यह विष्णु प्रिया देवी है। जिस स्थान पर यह होती है वहां पर देवी lakshmi और भगवान विष्णु स्वयं चलकर आते हैं। विष्णु पुराण के अनुसार tulsi ki puja सर्वप्रथम भगवान विष्णु ने ही की थी। आज हम आपको बताने जा रहे हैं शास्त्रों में बताए गए तुलसी के पौधे से जुड़े महत्वपूर्ण नियम। शास्त्रों में तुलसी के पांच प्रकार बताए गए हैं। इनमें से कौन सा पौधा घर में लगाना श्रेष्ठ होता है, तुलसी के पत्ते तोड़ने के क्या नियम है, किन स्थानों पर तुलसी को नहीं रखना चाहिए आदि के बारे में शास्त्रों में नियम बताए गए हैं, जिनका पालन अवश्य करना चाहिए, तभी मां lakshmi की कृपा प्राप्त होती है। अन्यथा घर में तुलसी रखने का कोई औचित्य नहीं होता। घर में आप तुलसी रखते हैं और इन साधारण से नियमों का पालन नहीं करते हैं तो इससे तुलसी का अपमान होता है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं तुलसी का पौधा किस स्थान पर नहीं होना चाहिए। vastu shastra के अनुसार तुलसी का पौधा कभी भी घर की छत पर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि यह ऊर्ध्व दिशा है। इस दिशा में तुलसी रखने से घर में सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाती है। तुलसी का पौधा ऐसे स्थान पर होना चाहिए जहां से ऊर्जा और हवा तुलसी के पौधे को स्पर्श करके हमारे घर में प्रवेश करे, तभी इस पौधे के शुभ परिणाम हमें प्राप्त होते हैं। तुलसी का पौधा नकारात्मक ऊर्जा को सकारात्मक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। साथ ही छत पर तुलसी का पौधा लगाने से वास्तुदोष भी निर्माण होता है।
जिन लोगों की कुंडली में बुध की स्थिति खराब होती है, उन्हें छत पर तुलसी कभी नहीं लगानी चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा कभी अंधेरे वाली जगह पर नहीं लगाना चाहिए। वास्तु के अनुसार अंधेरे में तुलसी का पौधा रखने से आर्थिक हानि होती है और धन का खर्च बढ़ता है। तुलसी को ऐसे स्थान पर लगाए जहां पर सुबह की सूर्य की किरणें तुलसी पर पड़े। इससे तुलसी हरी भरी रहती है, किंतु दोपहर की तेज सूर्य की किरणें तुलसी पर पड़ने से तुलसी में ज्यादा मंजरी लगने लगती है और इससे तुलसी को कष्ट होता है। इसीलिए तुलसी को ऐसे स्थान पर रखे जहां पर बिल्कुल भी अंधेरा ना हो और सूर्य की तेज धूप भी उस पर ना पड़े। इससे तुलसी का पौधा कभी नहीं सूखता है और हमेशा हरा भरा रहता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार तुलसी के पास अगर छोटा सा मंदिर बनाया जाए तो यह बहुत ही शुभ होता है। इससे उस स्थान की पवित्रता बढ़ती है। लेकिन तुलसी के पौधे के पास गणेश जी का अथवा महादेव का मंदिर अथवा मूर्ति ना रखे, इसे शास्त्रों में वर्जित बताया गया है। तुलसी का पौधा कभी भी बेसमेंट में ना लगाएं। तुलसी का पौधा लगाते समय इस बात का भी ध्यान रखें कि उसमें छत से पानी ना गिरे अथवा किसी भी अन्य प्रकार का जल तुलसी के पौधे में ना गिरे। नाली अथवा बाथरूम के पास या फिर आप जिस स्थान पर कपड़े धोते हैं उस स्थान के आसपास भी तुलसी का पौधा ना रखें, अन्यथा गंदा पानी तुलसी पर पड़ सकता है, जिसे बहुत ही अशुभ माना गया है। इससे तुलसी माता का अपमान होता है और घर से lakshmi चली जाती है। तुलसी के पौधे को कभी भी दक्षिण दिशा में नहीं रखना चाहिए। यह दिशा वास्तुशास्त्र में तुलसी के लिए अनुचित बताई गई है। वास्तु के अनुसार तुलसी के लिए ईशान दिशा सर्वश्रेष्ठ होती है, अर्थात उत्तर और पूर्व के मध्य की दिशा ही उत्तम होती है। तुलसी लगाने के लिए पूर्व दिशा भी उत्तम मानी गई है, इससे घर में सुख शांति बनी रहती है। वही उत्तर दिशा धन की दिशा मानी गई है। इस दिशा में तुलसी का पौधा लगाने से धन संपत्ति में वृद्धि होती है। तुलसी का पौधा हमेशा ही विषम संख्या में लगाना उत्तम होता है, अर्थात एक, तीन, पाँच इस संख्या में आप तुलसी का पौधा लगा सकते हैं। लेकिन घर में एक ही तुलसी का पौधा हो तो यह सर्वोत्तम होगा, जिसकी आप अच्छे से देखभाल कर सकेंगे। तुलसी के पास कभी भी झाड़ू, जूते, चप्पल, कूड़ेदान आदि चीजें ना रखें। इससे तुलसी के आसपास का वातावरण नकारात्मक बनता है और माँ lakshmi उस स्थान से दूर चली जाती है। आइए अब जानते हैं घर में कौन सा तुलसी का पौधा लगाना श्रेष्ठ फल देता है। शास्त्र के अनुसार तुलसी पांच प्रकार की होती है: राम तुलसी, श्याम तुलसी, वन तुलसी, विष्णु तुलसी अथवा श्वेत तुलसी और नींबू तुलसी। हमारे घरों में आमतौर पर राम या श्याम तुलसी ही रखी जाती है।
शास्त्रों के अनुसार राम तुलसी और श्याम तुलसी के अलावा और किसी भी प्रकार की तुलसी रखना उचित नहीं माना जाता। राम तुलसी को आसानी से पहचाना जा सकता है। इसके पत्ते हल्के हरे रंग के होते हैं और भूरी मंजरी होती है। इस तुलसी की टहनी सफेद रंग की होती है और शाखाएं श्वेतार्क वर्ण वाली होती है। आयुर्वेद में कहा जाता है कि सभी तुलसियों में इसका सबसे अधिक औषधीय महत्व है। यह तुलसी इतनी पवित्र है कि यह शरीर और मन पर उपचारात्मक प्रभाव डालती है। माना जाता है कि देव उठनी एकादशी के दिन जिस तुलसी का विवाह शालिग्राम के साथ किया जाता है वह राम तुलसी होती है। इसे सभी तुलसी के पौधों में सबसे पवित्र माना जाता है। रामा tulsi ka paudha घर की उत्तर पूर्व दिशा में लगाना चाहिए। इसे ऐसे स्थान पर न लगाएं जहां किसी का पैर पड़ता हो। दूसरी है श्याम तुलसी। श्याम तुलसी के पत्ते हल्के जामुनी रंग के होते हैं। इसके पत्ते एक से दो इंच लंबे और अंडाकार या आयताकार आकृति के होते हैं। कृष्ण तुलसी का प्रयोग विभिन्न प्रकार के रोगों और कफ की समस्या के लिए होता है। इसका सीधा संबंध श्याम वर्ण भगवान विष्णु से मिलता हुआ माना जाता है। इसी वजह से घर में श्यामा तुलसी भी लगाई जा सकती है, लेकिन पूजन से ज्यादा इसका इस्तेमाल औषधीय रूप में करना शुभ माना जाता है। लेकिन दोस्तों, वास्तु के अनुसार अगर तुलसी सूख जाए तो इसे अशुभ संकेत माना जाता है। जिस घर में तुलसी की पत्तियां सूख कर गिरने लगे तो उस घर से lakshmi जा रही है, ऐसा समझना चाहिए, जिससे घर में धन का खर्च होने लगता है और दरिद्रता आती है। इसीलिए तुलसी का बहुत सावधानी से ख्याल रखना होता है। यदि किसी घर में तुलसी के पत्ते काले या पीले पड़ गए हों तो vastu shastra के अनुसार यह भी अशुभ संकेत होता है। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा आती है। इसलिए घर में कभी भी इस तरह की तुलसी नहीं रखनी चाहिए। अगर तुलसी पर बहुत ज्यादा मंजरी लगती हो तो उसके स्थान पर नया तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार तुलसी पर जब बहुत ज्यादा मंजरी लगती है तो तुलसी कष्ट में होती है और जिस घर में तुलसी कष्ट में होती है उस घर के सभी सदस्य कष्ट में होते हैं। ऐसे घर में अनेक परेशानियां आती है और शोक का वातावरण बना रहता है। इसीलिए तुलसी पर अधिक मंजरी नहीं होनी चाहिए। इसे समय समय पर हटाते रहे। मान्यता के अनुसार अगर किसी घर में तुलसी के पास किसी की मृत्यु हो जाती है तो उस तुलसी को जल में विसर्जित कर देना चाहिए और उस स्थान पर नया तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप अपने घर में तुलसी का पौधा अवश्य लगाएं। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें। कमेंट में जय मां तुलसी और जय श्री कृष्ण अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। आप सभी का धन्यवाद।